सब्सक्राइब कीजिए Dhyeya IAS चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार, Dhyeya TV में आपका स्वागत है। मैं हूं आलोक पुराणिक और आप देख रहे हैं हमारा साप्ताहिक कार्यक्रम ARTHIC MUDDE, जिससे हम आज बात करेंगे रोजगार की। रोजगार का मसला इन दोनों बहुत अहम इसलिए है कि इसके आर्थिक और राजनीतिक दोनों आयाम हैं। रोजगार के आंकड़ों पर जमकर बहस हो रही है। कितने लोगों के पास रोजगार है और कितनों के पास नहीं, बेरोजगारी का स्तर क्या है, यह सवाल लगातार पूछे जा रहे हैं। इन पर ठोस आंकड़े होने चाहिए, लेकिन अभी सिर्फ अनुमान है। रोजगार की वास्तविक स्थिति क्या है, इसके समग्र आयाम क्या हैं, इन मसलों पर हमारे साथ आज बातचीत करने के लिए दो खास मेहमान मौजूद हैं। हमारे साथ हैं आर्थिक मामलों के जानकार और वरिष्ठ आर्थिक पत्रकार हरवीर जी और हमारे दूसरे मेहमान हैं आर्थिक पत्रकार शिशिर सिन्हा। स्वागत है आपका। इससे पहले हम इस विषय पर चर्चा शुरू करें, आइए देख लेते हैं इस बारे में एक रिपोर्ट।
लगातार बढ़ रही बेरोजगारी भारत के विकास की राह में बाधा बन सकती है। एक रिपोर्ट के मुताबिक भारत में हर साल तकरीबन सवा करोड़ शिक्षित युवा तैयार होते हैं। ये नौजवान रोजगार के लिए सरकारी और निजी क्षेत्रों की राह तलाशते हैं, लेकिन रोजगार के पर्याप्त अवसर के अभाव में एक बड़ा वर्ग बेरोजगारी का जीवन जी रहा है या अपनी योग्यता के मुताबिक उपयुक्त नौकरी नहीं पाता है। दरअसल जब कोई इंसान बड़ी सक्रियता से रोजगार की तलाश कर रहा होता है और इसके बावजूद उसे कोई काम नहीं मिल पाता तो इस हालात को बेरोजगारी कहा जाता है। भारत में बेरोजगारी संबंधित आंकड़े राष्ट्रीय नमूना सर्वेक्षण कार्यालय यानी एनएसएसओ द्वारा जारी किए जाते हैं। भारत में ज्यादातर रोजगार असंगठित क्षेत्र द्वारा मुहैया कराया जाता है। कृषि कामगार और शहरी क्षेत्रों में कार्यरत कॉन्ट्रैक्ट मजदूर असंगठित क्षेत्र के दायरे में आते हैं। धीमा औद्योगिक विकास, बढ़ती जनसंख्या और परंपरागत शिक्षा और तकनीकी जैसे कारक लंबे समय से बेरोजगारी की वजह बने हुए हैं। इसके अलावा कुटीर उद्योगों में गिरावट, कृषि मजदूरों के लिए वैकल्पिक रोजगार के अवसरों की कमी और नीतिगत खामियां बेरोजगारी की दूसरी वजहें हैं। बेरोजगारी के कारण अपराध दर में वृद्धि, खराब जीवन स्तर और हुनर की बर्बादी जैसी दिक्कतें देखने में आ रही हैं। साथ ही राजनीतिक अस्थिरता, स्वास्थ्य से जुड़ी समस्याएं और धीमा आर्थिक विकास बेरोजगारी के दूसरे नतीजे हैं। सरकार ने बेरोजगारी की समस्या से निपटने के लिए कई कदम उठाए हैं, जिसमें प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम, कौशल विकास कार्यक्रम और राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन जैसे पहल शामिल हैं।
इसके अलावा मनरेगा, मेक इन इंडिया, प्रधानमंत्री युवा योजना और दीनदयाल उपाध्याय श्रमेव जयते जैसे कार्यक्रम भी चलाए जा रहे हैं। साथ ही जम्मू कश्मीर के युवाओं के लिए हिमायत तथा वामपंथी उग्रवाद से प्रभावित युवाओं के लिए रोशनी योजना भी शुरू की गई है। हालाँकि कुछ आंकड़ों पर नजर डालें तो हम पाते हैं कि भारत साल 2018 में वैश्विक भूख सूचकांक यानी ग्लोबल हंगर इंडेक्स में 119 देशों की सूची में 103वें नंबर पर था। वहीं स्वास्थ्य सुविधाओं से जुड़े मामले में भारत एक सौ पंचानवे देशों की सूची में 145वें पायदान पर है। इन सब आंकड़ों से देश के लोगों का औसत जीवन स्तर जाहिर होता है और शायद इसीलिए रोजगार की दिशा में और ज्यादा काम किए जाने की जरूरत है।
शिशिर जी, आपने हाल ही में देखा होगा रोजगार के मसलों पे तरह तरह के बयानात आ रहे हैं। एक तरफ हमारे साथ किताब अभी आई थी यशवंत सिन्हा जी की अनमेड इन इंडिया, जिसमें उन्होंने बताया कि रोजगार की स्थिति पूरी चौपट है। उसमें उन्होंने मेंशन किया है नब्बे हज़ार रेलवे की नौकरियों के लिए दो करोड़ अस्सी लाख एप्लीकेशंस आई। इससे कहीं ना कहीं साफ होता है कि रोजगार का मसला एक पेचीदा मसला है। दूसरी तरफ हमारे पास केंद्रीय वित्त मंत्री का ये बयान भी है जो ये कहते हैं कि रोजगार की स्थिति बड़ी कंफर्टेबल है, कहीं कोई धरना प्रदर्शन हड़ताल जैसा नहीं हो रहा है। आपके हिसाब से वस्तु स्थिति क्या है?
देखिए, यहाँ पर सबसे बड़ा मुद्दा ये है कि हम किस तरह के रोजगार की बात करते हैं, या विशुद्ध रोजगार की बात करते हैं या सार्थक रोजगार की बात करते हैं। मतलब मेरा कहने का मतलब कि मीनिंगफुल एम्प्लॉयमेंट है या एम्प्लॉयमेंट की बात करते हैं।
जी जी।
अमूमन हम लोगों ने देखा है कि सरकारी नौकरियों में हमारे लिए पैमाना सबसे बड़ा यही होता है बेरोजगारी का कि हम कहते हैं देखो जी एक रेलवे में खलासी का पोस्ट निकला है, पचास लाख लोग उसके लिए अप्लाई कर रहे हैं, जिसमें पीएचडी होल्डर भी हैं, जिसमें इंजीनियर भी हैं, डॉक्टर्स भी हैं, तो कहीं ना कहीं बेरोजगारी देश में बहुत ज़्यादा है।
जी जी। डॉक्टर्स भी हैं जी जी।
मुझे लगता है कि हमें ये देखना चाहिए कि क्या उनको और किसी दूसरे क्षेत्र में रोजगार मिल रहा था या नहीं मिल रहा था, और दूसरा ये कि वो सरकारी नौकरी में ही क्यों आना चाहते हैं, क्योंकि परेशानी कहाँ है? परेशानी है सुरक्षा की, कि जब आप निजी क्षेत्र में जाते हैं तो एक तलवार सर पर लटकी होती है कि आज आप हैं, कल होंगे कि नहीं कोई पता नहीं है।
जी।
जितनी तेज़ी से उसमें नौकरी से निकाले जाने की समस्या बनती है तो लोगों को लगता है कि सबसे ज़्यादा सुरक्षित जो है वो सरकारी नौकरी है। ये एक आयाम है।
आयाम है, ठीक।
दूसरा पहलू ये है कि आंकड़े क्या हैं।
जी।
अभी एनएसएसओ के आंकड़े हैं जिसको लेकर के बहुत विवाद हुआ और सरकार ने उसे एक सिरे से खारिज कर दिया।
डिबेट बिल्कुल खारिज कर
ये कहा कि ये सिर्फ मसौदा है, ये अंतिम नहीं है, क्योंकि बिल्कुल छः जो तिमाही थे उसमें से चार तिमाही के आंकड़ों का प्रोसेसिंग हुआ है, दो तिमाही के आंकड़ों की प्रोसेसिंग नहीं हुई है।
उसमें दो मेंबर्स का इस्तीफा भी हुआ है। जी।
तो मार्च के महीने में हम ये स्थिति बताने में होंगे कि देश में बेरोजगारी का स्तर क्या है।
पोजीशन क्या
लेकिन वहां पर जो कुछ भी सर्वे के डेटा थे उसमें उनकी एक आपत्ति ये थी कि 2011-12 और 2017 को आप कैसे तुलना कर सकते हैं, दोनों में परिस्थितियां अलग-अलग थी, दोनों में सैंपल साइज अलग-अलग थी। मेरा सवाल ये है कि हम किससे तुलना करेंगे? उसके ठीक पहले वाले सर्वे से ही तो तुलना करेंगे। अगर एनएसएसओ के चार तिमाही के आंकड़ों के आधार पर यह बनता है कि लगभग चार दशक से भी ज़्यादा की बेरोजगारी स्तर हमारे पास है, तो तुलना के लिए तो हमें वही लेना पड़ेगा जो उसके ठीक पहले हुआ है।
आपकी बातों के दो आशय मुझे समझ में आते हैं। एक बात आपने ये कही कि रोजगार से ज़्यादा बड़ा मसला ये है कि क्वालिटी ऑफ रोजगार क्या है। दूसरा आपने ये कहा कि आंकड़े जैसे भी हैं तुलना उसी के आगे पीछे की होनी है। हरवीर जी, आपका बड़ा अध्ययन खेती पर रहा है और इसमें अगर आप देखें हाल के वक्त के जो आंदोलन हैं, जाटों के रहे हों, गुर्जर के रहे हों या हार्दिक पटेल साहब ने किया गुजरात में, इनके मूल में कहीं ना कहीं रोजगार के मसले हैं। जो खेतीहर हमारी कास्ट कम्युनिटीज़ हैं, खेती में रोजगार कितना संभव है, कैसा संभव है, ये आप हम आपके आर्टिकल पढ़ते रहे हैं। सीन ये है कि खेती से लोग बाहर निकलना चाहते हैं, खेती से बाहर रोजगार है नहीं, तो क्या इस मुल्क में कुछ खेती में ही बेहतर कर पाने की संभावनाएं, बेहतर रोजगार की संभावनाएं दिखाई पड़ती हैं?
एक्चुअली देखिए, ये तो एक बिल्कुल बेबाक का इसका जवाब पहला तो यही है कि खेती में तो रोज़गार की संभावनाएं ढूंढना मेरे ख्याल से गलत दिशा में जाना होगा। और पूरा का पूरा कोई भी इकोनॉमिक डेवलपमेंट किसी भी दुनिया में किसी भी देश का आप देखें तो उसमें इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन, सर्विस सेक्टर वो सब बढ़ते हैं, तो एग्रीकल्चर में लोगों का जो डिपेंडेंस खेती के ऊपर है वो घटता है, वहाँ पर काम करने वाले लोग घटते हैं, क्योंकि वहाँ पर जो आपका श्रम का जो वैल्यू है वो कम है, आपको रिटर्न बहुत कम है उसमें। रिटर्न इसलिए कम है कि एग्रीकल्चर सेक्टर का ही जब जीडीपी में रेशियो चौदह परसेंट रह गया हिस्सेदारी, तो नेचुरली अगर वहाँ साठ फीसदी लोग जुड़े हुए हैं तो उनका तो वैसे ही आपका जो है संभावना का आशय ये है कि देखिए कि एक तो आपको ये देखना होगा कि इकोनॉमिक वेलबींग का क्या इशू है, लोगों की लाइफ का जो कंपेटेबिलिटी या जो कंपेरेबल है दूसरे सेक्टर से वो क्या है।
तो वहां से कोई आपको कोई संभावना दिखाई नहीं पड़ती। जी। जी।
तो एग्रीकल्चर में जो लोग खुशी से रहना चाहें, अच्छा कमा सकें, उनके लिए एग्रीकल्चर में रोजगार रहना चाहिए। लेकिन ज़बरदस्ती लोग एग्रीकल्चर में रहें, और जो आप चर्चा कर रहे थे अभी, उसमें मसला ये आया है कि पिछले चार साल में एग्रीकल्चर में काम करने वाले लोगों की तादाद बढ़ गई है, जबकि इन प्रिंसिपल मकसद ये था कि एग्रीकल्चर में जो लोग हैं वो घटें।
ओके।
तो ये बेसिकली हम ये कहेंगे कि वो इच्छा से नहीं, ज़बरदस्ती, क्योंकि उनको एग्रीकल्चर से बाहर निकलने का मौका नहीं मिल रहा है, एक सर्विस सेक्टर में या मैन्युफैक्चरिंग में उस तरीके के विकल्प नहीं है, तो वो वहीं रह जा रहे हैं। क्योंकि ये दूसरे सेक्टर्स में जो लोग हैं जो खेतीहर बैकग्राउंड के जो लोग हैं और जो उसके इतर लोग हैं उनसे वो बाकी जो सेक्टर में जॉब्स थोड़े बहुत हैं भी उनसे वो कम्पीट नहीं कर पाते हैं। बहुत सारे मसले हैं उसको लेकर के, तो वो वहीं रुक जा रहे हैं। और ये सबसे ज़्यादा चिंताजनक पहलू ये है। और इसीलिए जो आप कह रहे हैं कि ये जो अनरेस्ट आपने देखा, वो हरियाणा वेस्टर्न यूपी में जाटों का आंदोलन हो आरक्षण का, वो गुजर का राजस्थान में हो, वो गुजरात में पटेल्स का हो, वो मराठों का आंदोलन हो, वो कापू का हो, ये सारा अगर आप इसको देखेंगे, ये जो अग्रेरियन डिस्ट्रेस है और उन लोगों का वहीं रुक जाना जो है, वो उनके अंदर का जो एक, एक बेचैनी है वो फिर आंदोलन के रूप में आपके सामने आ रहा है।
हरवीर जी बहुत जी जी जी, गुजरों का राजस्थान में, जी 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 हरवीर जी ने बहुत महत्वपूर्ण बात ये कही कि खेती में तो लोगों की तादाद बढ़ी है। एक आंकड़ा मेरे सामने है कि हमारे कुल लेबर फोर्स का 48 परसेंट भारतीय खेती में और कुल कंट्रीब्यूशन जीडीपी में सिर्फ 13 परसेंट है उनका। एक दूसरा आंकड़ा मेरे सामने ये है कि हमारे सॉफ्टवेयर आईटी फर्म्स में पूरी लेबर फोर्स का सिर्फ 0.7 परसेंट है और जीडीपी में कंट्रीब्यूशन 7 परसेंट है। यानी कि स्किल्ड लेबर है, पढ़ी लिखी लेबर है, तो आपके रिटर्न ज़्यादा आ रहे हैं। लेकिन हरबीर जी ने बात सही पॉइंट आउट की कि होना तो यूँ चाहिए था कि खेती से निकल के आदमी इधर आता, लेकिन यहाँ से ही निकल के वहाँ जा रहा है, वहाँ संख्या बढ़ रही है। तो इसका रास्ता क्या है? क्या क्या स्किल डेवलपमेंट हो, किस तरह की व्यवस्थाएं हों कि खेती के बाहर हम रोजगार नहीं, मीनिंगफुल रोजगार क्रिएट कर पाएं?
देखिए, गांव देहात की ही बात है और एक जो बड़ी समस्या आ रही है कि वहाँ पे जोत का आकार धीरे धीरे छोटा होता गया है। तो जाहिर सी बिल्कुल, तो जाहिर है जो एक पहले बड़े पे जितने दस लोग थे, अब वो छोटे में पता चला पाँच लोग सात लोग आ गए।
जी, लैंड होल्डिंग्स, जी जी जी,
तो जिसको हम लोग अर्थशास्त्र की परिभाषा में कहते हैं कि छिपी हुई बेरोजगारी, जो डिस्गाइज्ड unEMPLOYMENT, बिल्कुल छिपी हुई बेरोजगारी है, बिल्कुल।
अर्ध बेरोजगारी, छिपी बेरोजगारी, अंडर एम्प्लॉयमेंट, जी जी जी।
अब इसका सॉल्यूशन क्या है? अब ठीक है, अगर हम शहर में रोजगार नहीं दे पाए, हमने उसके लिए वो माहौल नहीं बनाया, तो क्या गांव की अर्थव्यवस्था में कुछ हम चीज़ें ऐड कर सकते हैं जिससे कि वहाँ पर उनको एक मीनिंगफुल एम्प्लॉयमेंट मिले? जैसे आपको मैं एक एग्जांपल देता हूँ कि रूरल टूरिज्म एक ऐसा चीज़ है जिसको काफ़ी अच्छे लेवल पे इस्तेमाल किया जाने लगा है, कुछ देश के कुछ हिस्सों में इस्तेमाल किया जाने लगा है और उसके नतीजे अच्छे आए हैं।
नहीं, आपका बात मैं ऐड करूं उसमें सीईओ के सीईओ नीति आयोग के जो अमिताभ कांत जी का लेख था, उसमें उनका ये डाटा है कि पिछले चार सालों में डेढ़ करोड़ डेढ़ करोड़ रोजगार पैदा हुए हैं टूरिज्म में। लेकिन क्या वो एक वाकई पूरे देश में संस्थागत स्तर पर डेवलप हो सकता है? आप बात कर रहे हो टूरिज्म की। जी
बिल्कुल हो सकते हैं। वहाँ पर आपको क्या है, जब आप कहते हैं ना स्टार्टअप स्टैंडअप, हम रूरल एरिया में उनको क्यों ना प्रोत्साहित करें कि आप ऐसा वेंचर लगाएं जिससे कि आप चार लोगों को रोजगार देने की स्थिति में हो और जो खेती पर निर्भरता है उसको आप कम कर सकें। दूसरा क्या है कि जो कुटीर और लघु उद्योग है, हम सभी जानते हैं कि नोटबंदी और जीएसटी के बाद जो कहीं परेशानी आई है वो छोटे उद्योगों में परेशानी आई है। उन परेशानियों से अब क्या उबर रहे हैं हम?
अगर आप एक तरफ कहते हैं कि रूरल एरिया में ऑप्टिक फाइबर नेटवर्क बैठ गए हैं, तो क्यों ना हम उसका इस्तेमाल करें वहां पर इंडस्ट्री के लिए इकोसिस्टम को डेवलप करने में। देखिए, खेती अचानक से आप खेती बाड़ी में रोजगार के मौके नहीं पैदा कर सकते और ये सोचना भी बेमानी होगा कि नहीं नहीं वहीं हमें करना है। हम एंसिलरी यूनिट्स हम वहां पर करें जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग खेती बाड़ी या किसानी के जगह पे इन जगहों पर काम करें।
मतलब आपकी बातों का निचोड़ ये है कि खेती में और ज़्यादा मीनिंगफुल रोजगार के अवसर तलाशना बेमानी है, हमें उद्योग में या उद्योग से जुड़ी सेवाओं में तलाशना होगा।
और एक और चीज़ मैं कहना चाहूँगा, जो फूड प्रोसेसिंग की बात है, आप देखेंगे जैसे कुछ जगहों पर जैसे टमाटर की बात होती है या आलू की बात होती है, ऐसी चीज़ों का फूड प्रोसेसिंग कुछ जगहों पर छोटे स्तर पर हुआ है। क्या हम उसको बड़े स्तर पर, व्यापक स्तर पर ला सकते हैं? अगर ये सारी चीज़ें हुई तो आप उसका फ़ायदा देखेंगे कितना ज़्यादा होगा।
मतलब आप कहना है कि नए नए रोजगार के क्षेत्र जिसमें रूरल टूरिज्म, एक तो मुझे समझ में आता है दिल्ली के पास ही एक प्रतापगढ़ फार्म्स है, वो वहाँ से गांव दिखाने के लिए ही कई हज़ार रुपए चार्ज किए जाते हैं, तो इस तरह की चीज़ें और हों। एक आपने हरवीर जी बहुत महत्वपूर्ण मसला पॉइंट आउट किया था, हमने देखा भी कि उसको कहीं ना कहीं एग्रेरियन अनरेस्ट, एक पॉलिटिकल अनरेस्ट के तौर पे आ रहा है। एक आंकड़ा हम और इसको डिस्कस करेंगे। चलिए, हमने हाल के आंकड़े को तो मान लें अभी डिबेट का है, वो आस्था का सवाल है, फैक्ट का सवाल नहीं है। 2015-2016 का जो आंकड़ा मेरे पास है उसमें बड़ा खतरनाक आंकड़ा ये है कि पूरे देश में रोजगार दर भले ही करीब चार परसेंट है, लेकिन पंद्रह से उनतीस साल, जो कि आप सबसे उत्पादक साल कह लें, विस्फोटक साल कह लें, सक्रियता वाले साल कह लें, उसमें बेरोजगारी दस परसेंट से ऊपर है और उसमें भी जो ग्रेजुएट्स हैं उसमें तीस परसेंट से ऊपर है। तो हरबीर जी, ये बड़ा अद्भुत सा मामला हो गया है। एक तरफ हमारी इंडस्ट्रीज कंप्लेंट करती हैं कि हमारे पास बंदे नहीं हैं, स्किल सेट नहीं है, एक तरफ पढ़े लिखे लोग कह रहे हैं हमारे पास नौकरी नहीं है। ये मिसमैच कैसे मैनेज कर पाएंगे?
एक्चुअली देखिए, ये मिसमैच क्यों पैदा होता है? वो मिसमैच इसलिए नहीं पैदा हो रहा है कि इंडस्ट्री को लोग अवेलेबल नहीं है, उस तरीके के स्किल लोग अवेलेबल नहीं है। मिसमैच पूरी इकोनॉमी का है। हम इस बात को जब स्वीकार ही नहीं रहे हैं कि हम लोग एक मंदी के दौर में हैं, हमारी इकोनॉमी ग्रो करने के बजाय श्रिंक हो रही है।
okay, okay,
आप ये देखिए कि आपका जो इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन है वो कहाँ है, एक बार भी दहाई को नहीं टच करके गया आईआईपी आपका, वो कभी शून्य पे है, कभी नेगेटिव है, कभी एक फीसदी है, कभी डेढ़ फीसदी है।
जी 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 जी
जो कोर मैन्युफैक्चरिंग है उसमें एक करोड़ छः लाख रोजगार घटे हैं तीन चार साल के अंदर, मैन्युफैक्चरिंग, माइनिंग, इन सब में जो है, या एसएमई जो है।
जी जी
तो अब सवाल है कि जब आपका इन्वेस्टमेंट 40 साल के लो स्तर पर क्रेडिट ऑफटेक है, या फिर आपके एक्सपोर्ट्स 2012 के स्तर पर रुके हुए हैं, छः साल पहले के स्तर पर। आपका एग्रीकल्चर में ग्रोथ नहीं है, तो आप मुझे ये बताइए, मैन्युफैक्चरिंग में ग्रोथ आपकी नहीं है, एक्सपोर्ट में ग्रोथ आपकी नहीं है, कंपनीज के जो प्रॉफिट के जो अभी जो तीन तिमाही के जो कॉर्पोरेट रिजल्ट्स आए हैं वो बुरी हालत में हैं।
जी
तो ये सारा एक पूरा का पूरा आपको पिक्चर बहुत साफ क्लियर करता है।
हरवीर जी कहना ये चाह रहे हैं कि
आप आंकड़ों पे भरोसा करें या ना करें, क्योंकि आपकी इकोनॉमी वेल्थ जनरेट नहीं कर रही है, अपॉर्चुनिटी क्रिएट नहीं कर रही है। अपॉर्चुनिटी आएगी तो ये जो स्किल जिनको इंडस्ट्री कहती है कि पूरी तरह स्किल नहीं है, ठीक है, सेमी स्किल्ड है, आप स्किल कर लेते हैं, सब लोग एक ट्रेनिंग प्रोग्राम अपने यहाँ चलाते हैं अपनी इंडस्ट्री की रिक्वायरमेंट के स्पेसिफिक के लिए। तो ये संभव है तभी जब आपकी इकोनॉमी बूम कर रही हो।
हरवीर जी कहना भी चाह रहे हैं कि अर्थव्यवस्था की आर्थिक विकास की दर उतनी तेज नहीं है जिसमें मौके पैदा हों। मौके पैदा हों तो ट्रेनिंग की जा सकती है। आप ही की बात को मैं आगे बढ़ाता हूँ। जेएनयू के प्रोफेसर संतोष मेहरोत्रा ने आपकी बात को पुष्ट करने वाले आंकड़े दिए हैं कि 2011 से 2015-16 के बीच मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में करीब एक करोड़ से ज़्यादा जॉब्स कम हुए हैं। उसकी बहुत सारी वजह हैं। वजह यह है कि हम देखते हैं बड़ी फैक्ट्री लगती है, मारुति की लगी, सैमसंग की लगी, एम्प्लॉयमेंट मिला हज़ार लोगों को, रोबोट्स आ गए हैं, मशीन्स आ गई हैं, कंप्यूटर्स आ गए हैं। तो एक रास्ता तो ये है कि आप 50 बड़ी फैक्ट्री लगा दीजिए जहां 100, 200, 500 जॉब मिलने हैं। रास्ता नंबर दो ये है कि 20 लाख नई यूनिट्स लगे जहां जहां दो दो अगर जॉब मिले तो 40 लाख जॉब हो जाएंगे। लेकिन हमने देखा ये कि छोटी जो इंडस्ट्री की इकाई है वो भी परेशान है। और नोटबंदी के बाद खास तौर पे हम बराबर देखते समझते रहे कि मैसिव जॉब लॉस हुआ है। नोटबंदी के मैसिव जॉब लॉस से क्या आपके हिसाब से इकॉनमी अभी उभर गई है या वो प्रोसेस अभी चल रहा है, उससे हम मुक्त नहीं हो पाए अभी?
दो साल का समय बहुत कम होता है ये कहने के लिए कि हम सारी चीज़ों से उबर गए हैं। अभी वो प्रक्रिया चल रही है जिसमें हमें कुछ जगहों पर कभी-कभी कुछ ऐसे ब्लिप्स जिसको हम लोग कहते हैं कि ऐसा लगता है कि यहाँ पर स्थिति थोड़ी बेहतर हुई है। लेकिन अगर मैं केवल ईपीएफओ का डेटा लूँ जो कि हर महीने जारी किया जाता है, जिसमें सात, साढ़े सात, आठ लाख जो भी नंबर्स बताए जाते हैं, इसके अलावा हमारे पास कुछ भी नहीं है। दूसरा, ईपीएफओ का आंकड़ा कहाँ से आता है? जिसके पास 20 से ज़्यादा रोजगार है सिर्फ वही वाले होते हैं। तो हमारे पास जो बड़ा असंगठित क्षेत्र है जहां पर बड़े पैमाने पे रोजगार के मौके बन सकते हैं या बन रहे हैं, हम उसका आकलन नहीं कर पा रहे हैं। हमारी समस्या आंकड़ों को लेकर के है। हम जितने आंकड़ों की बात करते हैं वो संगठित क्षेत्र की है। असंगठित क्षेत्र की स्थिति जब तक सामने नहीं आएगी तब तक हम इस ठोस नतीजे पर नहीं पहुंच सकते कि नोटबंदी के बाद की स्थिति बेहतर हुई है या नहीं।
तो मैं आपको ईपीएफओ का आंकड़ा देता हूं। सितंबर 2017 से दिसंबर 2018 के बीच उनका आंकड़ा है कि बहत्तर लाख से ज़्यादा रोजगार जनरेट हुए हैं और ईपीएफओ का डेटा मतलब कम से कम जिसके पास एक प्रोविडेंट फंड है। लेकिन इस मुल्क में 50 लाख 50 लाख
नहीं, इसमें आलोक जी एक मैं इसमें स्पष्ट करता हूँ। देखिए, ईपीएफओ का आंकड़ा बहुत भ्रामक है।
एक तो जो लोग रोजगार बदलते हैं उनके दो दो ईपीएफ अकाउंट चलते हैं, कई लोग साल भर तक शिफ्ट नहीं करते, वो एक डुप्लीकेसी है। दूसरे क्या है कि ईपीएफओ में आप जब पीएफ कटने का एक प्रोसेस है कि आपके पास सपोज पंद्रह एम्प्लॉय से ज़्यादा होना चाहिए या बीस एम्प्लॉय से ज़्यादा होना चाहिए, उसके पास जब उन्नीस एम्प्लॉय होते हैं पहले से और जैसे ही वो एक और एम्प्लॉय हायर करता है तो बीस हो जाते हैं, तो उस वक्त वो सीधे बीस को रजिस्टर कराता है।
जी बीस बीस
तो ये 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 बढ़ा एक है या बढ़े दो हैं, लेकिन वो काउंट होता है बीस।
एक झटके में बीस बढ़ते हैं।
तो ये जो ये जो बेसिकली, क्योंकि मैं इसलिए ये बात कह रहा हूँ कि ये बहुत ही प्रैक्टिकल बात है।
हरबीर जी कहना ये चाह रहे हैं कि
और दूसरे जो डुप्लीकेसी मैं कह रहा हूँ, जो कि लोग नौकरी छोड़ चुके हैं तो उनके जो अकाउंट सर्वाइव करते रहते हैं उनको कभी वो सैनिटाइज नहीं करते, तो इसलिए इस आंकड़े को तो रोजगार के पैमाने के लिए आंकना ही नहीं चाहिए।
मतलब हम ये मान के ये मान के चलें कि बहत्तर लाख का जो आंकड़ा है, जो हायर साइड है, वाकई में इससे आया होगा। मैं एक बात और कहता हूँ, मान लो इस आंकड़े को भी आप सही मान लें तो 50 लाख हर साल लेबर फोर्स में ऐड हो रहा है, उसको देखते हुए भी क्या ये संगठित क्षेत्र के जॉब वाकई हम ठीक ठाक संतोषजनक मान सकते हैं? प्रोविडेंट फंड के दफ्तर से जो हमको आंकड़े मिलते हैं वो आप मान सकते हैं कि ये वो नौकरियां जो थोड़ी ठीक ठाक नौकरियां मिनिमम न्यूनतम सामाजिक सुरक्षा प्रोविडेंट फंड की है, लेकिन हरबीर जी ने इंडिकेट किया और बहुत एक्सपर्ट इंडिकेट कर चुके हैं कि वो ज़्यादा रोजगार के अवसर बताते हैं, वाकई उतने हैं नहीं। सवाल ये उठता है कि आप अगर एनालिसिस करें नौकरियों का, एक तो पक्की सरकारी नौकरी जिसके लिए लगभग लाखों करोड़ों की एप्लीकेशन है, दूसरी प्राइवेट सेक्टर की पक्की नौकरी, तीसरी कॉन्ट्रैक्ट की नौकरी, चौथी एडहॉक नौकरी दो चार महीने की, और आखिरी में दिहाड़ी की नौकरी। लगता ऐसा है कि काम तो लोगों का चल रहा है, बढ़ रहा है, लेकिन नौकरियां हमको मिलती हुई दिखाई नहीं पड़ती। मैं इसका उदाहरण आपको दे सकता हूं कि हम सब लोग पासपोर्ट के ऑफिस में जाते हैं, 90% एम्प्लॉयज वहां होते हैं टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज के, ऑफिसर्स सरकार के एक दो होते हैं, टीसीएस को पूरा काम आउटसोर्स हो गया, यानी इकोनॉमी में काम तो चल रहा है लेकिन रोजगार पैदा उस तरह से नहीं हो रहा जैसे हमारे पिताजी या दादाजी आए थे कि ज्वाइन किया उन्होंने फिर रिटायरमेंट हुआ। अब कुल मसला इतना है कि ये जो काम हो पा रहा है कि पाँच हज़ार, छः हज़ार, सात हज़ार, आठ हज़ार की नौकरी, कि एक स्कूल ऑफ थॉट ये कहता है कि इस मुल्क में रोजगार की कोई समस्या नहीं है, समस्या सिर्फ वेजेस की है। अगर आप काम करने को तैयार हो तो आपको काम मिलेगा, लेकिन दिल्ली में ही मिनिमम वेजेस चौदह हज़ार हैं, लेकिन चौदह हज़ार मिनिमम वेज मिल नहीं रही है। मैं कहूँ साहब मैं आठ हज़ार में काम करने को तैयार हूँ, मेरे लिए काम तैयार है। तो सवाल ये है कि आपने मिनिमम वेज चौदह हज़ार बना दी, आपने कागज़ पे क्रिएट भी कर दिए, लेकिन वो काम भी हो रहा है, ये क्वालिटी ऑफ जॉब बहुत कम हो गई है।
इस सूरत में क्या हल, क्या रास्ता आपको दिखाई पड़ता?
आपने दिल्ली का जिक्र किया, दिल्ली में कहते हैं कि देश में सबसे ज़्यादा गाड़ियां हैं और इसमें से एक अच्छी खासी जो गाड़ी है जो ड्राइवर चलाते हैं, जिसको हम लोग शोफर भी कह लेते हैं।
जी,
आप देखिए कि दिल्ली की न्यूनतम जो मासिक आय चौदह हज़ार की बात की जाती है, दस हज़ार, आठ हज़ार, दस हज़ार, बारह हज़ार में हम उन ड्राइवर को एम्प्लॉय कर रहे हैं।
मिनिमम वेजेस अनस्किल्ड के लिए है चौदह हजार, अनस्किल्ड वेजेस, हाँ, मतलब कुछ नहीं जानता हुआ, हाँ ज्यादा है, ज्यादा, हाँ
अनस्किल्ड के लिए, अनस्किल्ड के लिए, स्किल्ड के लिए तो ज़्यादा है इसका, लेकिन ये जो करीबन आप समझ लीजिए कि दस लाख बारह लाख जो भी लोग जिनको एम्प्लॉयमेंट मिला हुआ है, लेकिन वो उस कैटेगरी में नहीं आएंगे कि जिनको चौदह हज़ार भी मिल पा रहा है अनस्किल्ड में।
जी जी जी।
अब सवाल ये कि इसका हल क्या है। देखिए, एक तो मुझे लगता है कि हमें कहीं ना कहीं ये जो जॉब गिवर वाली और जॉब क्रिएटर वाली जो सिचुएशन है ना, वो हमको उसमें आना पड़ेगा। देखिए, मैं मानता हूं कि हर किसी में उद्यमिता नहीं होती है और एक उद्यम स्थापित करना आसान नहीं होता। एक दुकान खोल करके चार लोगों को नौकरी देना, कहना जितना आसान है उतना आसान होता नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं तो शुरुआत करनी होगी। अगर हर कोई वो नौकरी की कतार में खड़ा हो जाएगा तो सबके लिए तो नौकरी नहीं आएगी, ये तो फैक्ट है। तो आपको कहीं ना कहीं जॉब गिवर वाले रोल में भी आना पड़ेगा, एंटरप्रेन्योरशिप को आपको बढ़ावा देना होगा। जैसे कुछ स्कीम्स चली, अब मुद्रा को लेकर के सवाल उठते हैं कि क्या वाकई में इतने लोगों को मिला है और या जिनको मिला है उसको फ़ायदा हुआ है, भाई पचास हज़ार में होता क्या है, पाँच लाख में होता क्या है। मैं कहता हूँ कुछ भी नहीं होता है, लेकिन एक शुरुआत के लिए आपको एक सीड कैपिटल तो मिल जाता है। मुझे लगता है इसको थोड़ा सा बढ़ावा देना है,
तो शिशिर जी, आप कहना ही चाह रहे हैं कि रोजगार की जो पारंपरिक परिभाषा है कि हम जाके दफ्तर में नौकरी कर लें, उसके बजाय हम खुद आपस में कुछ छोटा मोटा बिजनेस कैसे कर सकते हैं, वो हमें सोचना सोचना पड़ेगा।
कोशिश करें, कोशिश करें, बिल्कुल।
उसमें हरवीर जी, एक चीज़ इसमें बहुत महत्वपूर्ण उभर के और आती है कि बार बार शिशिर जी ने कहा कि एग्रीकल्चर की प्रोसेसिंग, फूड प्रोसेसिंग, आपको पश्चिम भारत में तो डेयरी के और फूड प्रोसेसिंग के बड़े ब्रांड मिल जाएंगे, अमूल आपको गुजरात में मिलेगा। ये जो हमारा उत्तर भारत है जिसमें हम हरियाणा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, बिहार और झारखंड ले लें, यहाँ तो फूड प्रोसेसिंग का या उस तरह का कामकाज दिखाई नहीं पड़ता। मतलब आप अभी सिर्फ बातें बातें हैं और हम तो बस सिर्फ गन्ना किसानों की समस्या, उन किसानों की समस्या, तो फूड प्रोसेसिंग का क्या यहाँ कोई ऐसा सीन है कि एक वायबल एम्प्लॉयमेंट इन राज्यों में पैदा हो पाए?
देखिए, फूड प्रोसेसिंग में पोटेंशियल तो है, लेकिन वो बहुत हैवी इन्वेस्टमेंट मांगता है।
जी, मतलब पहले निवेश चाहिए उसके लिए।
<clears throat> बिल्कुल।
जी जी
आप ये बताइए कि जो जैसे आपने दो चार जिक्र किया कि पश्चिम भारत में और ये सब हमें दिखता है, वो किस तरीके से वहाँ तक पहुँचे।
जी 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 जी
आज की डेट में जब आपने जिक्र किया है कि अमूल एक ऐसा ब्रांड है जो चालीस हज़ार करोड़ का टर्नओवर करता है, उसके साथ करीब दो करोड़ किसान जुड़े हुए हैं, उसका जो इन रिटेल प्राइस है उसका करीब मोर देन 85% वो किसान के पास जाता है।
जी जी बिल्कुल जी जी
ठीक है, एक बहुत ही आदर्श स्थिति है। <clears throat> ठीक है, लेकिन आप ये देखिए कि इसके पीछे सत्तर साल की मेहनत है, एक सोच है।
मेहनत, एक विजडम का काम है।
दूसरा पॉइंट ये है कि उसके साथ एक कलेक्टिव लीडरशिप और कलेक्टिव अप्रोच की वो है जिसमें सरकार का इंटरफेयर ना हो, और उसमें भी आपके जो दुनिया के सबसे बेस्ट माइंड हैं वो मैनेजमेंट के हो, वो टेक्नोलॉजी के हो, उन्होंने काम किया। जो अमूल में हुआ है या जो बाकी उस तरीके के जो मॉडल हैं उनमें जो हो रहा है वो आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। एक सामान्य किसान जो है, सामान्य किसान अपना सहयोग दे सकता है, अपनी सीड कैपिटल दे सकता है, लेकिन उसको एक विजनरी लीडरशिप और एक ऐसी पॉलिसी जो कि उसके लिए मुफीद हो और कैपिटल चाहिए।
मतलब ये जो
अब वो आप ये देखिए कि वो तो नहीं है। दूसरे अब जो है उसके लिए एक मार्केट चाहिए। ग्रेजुअली हमारे देश में जो मार्केट अवेलेबल हुआ इन प्रोडक्ट्स के लिए, वो जैसे जैसे हमारा इकोनॉमिक इम्प्रूवमेंट हुआ उस तरीके से हो गया, लेकिन उसका बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर सरकार ने बड़ी मदद से खड़ा किया था जो है। अब उसमें सवाल उठ जाता है कि जैसे शिशिर पहले बात कर रहे थे कि टमाटर का प्रोसेसिंग होना चाहिए या आलू का प्रोसेसिंग होना चाहिए। आपके पास दुनिया के सबसे बड़े ब्रांड हैं, टोमेटो केचप में आपका किसान है, आपका हैंज है, आपका और एक्स वाई जेड में है, तो वो जो प्रीमियम लेता है अपने ब्रांड का, हमारा जो किसान बगल के कहीं कोशिश करेगा वो उसको प्रीमियम मिलेगा ही नहीं। दूसरे, मार्केटिंग बहुत बड़ा टास्क है, आपका जो ट्रांसपोर्टेशन या प्रोसेसिंग का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है बहुत बड़ा टास्क है। फिर उतना मटेरियल एक जगह एग्रीगेट होना वो एक बड़ा चैलेंज है। तो जब तक आप इसमें इन्वेस्टमेंट नहीं डालेंगे, और इसमें ये एक बात मैं मानता हूँ कि जो मॉडल हमारे पास सक्सेसफुल मॉडल है, अगर उनको आप अलाउ करें उस तरीके का डिफरेंट सेक्टर में, और मेरा मानना भी यही है कि अगर आपको रूरल इंडिया को इकोनॉमिकली एम्पावर करना है, जो लोग वहाँ पर रहकर भी इज्जत के साथ कहें कि हम लोग खेती और उससे जुड़े क्षेत्र में काम करते हैं और अच्छा जीवन जीते हैं, तो आपको इसी मॉडल पे जाना पड़ेगा। आपको जो कोऑपरेटिव का मॉडल है उसमें उसको कंपनी की तरह से फ्रीडम देना पड़ेगा, सरकारी बाबू को उससे बाहर करना पड़ेगा और उसकी मदद करनी पड़ेगी। और जितना पैसा हम लोग बाकी चीज़ों पे खर्च करते हैं, अगर सिर्फ इस मदद करने में हम कर देंगे तो शायद कुछ हद तक करोड़ों लोग जो है उनका जीवन बदल जाएगा। तो ये तो जाना पड़ेगा और ये इसके लिए बहुत ही क्लियर कट प्रोफेशनल अप्रोच में जाना पड़ेगा।
तो हरवीर जी का कहना यह है कि फूड प्रोसेसिंग, रूरल टूरिज्म सारे आइडिया वायबल हैं, लेकिन दो चीज़ें, नंबर एक कैपिटल इसमें चाहिए, नंबर दो उसके लिए एक स्किल्ड फोर्स चाहिए। एक बड़ा विषय यह आ जाता है कि 50 लाख नए लोग हर साल नौकरी की तलाश में आ जाते हैं और अभी जो खबरें आ रही हैं नई तकनीक और रोबोटिक्स के चलते अभी वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट ये बताती है कि करीब 70% नौकरियां ऑटोमेटेड हो जाएंगी।
लोअर लेवल के जॉब सब खत्म हो जाएंगे। मतलब ये भारत जैसे देश के सामने दोहरी समस्या है। एक तो पहले ही लोग आ रहे हैं, उनको रोजगार हम दे नहीं पा रहे हैं, और जो रोजगार हैं वो खत्म होने के चलते एक बड़े संकट की स्थिति पैदा हो रही है। अब ये रोबोट्स के चैलेंज से कैसे भारतीय अर्थव्यवस्था निपट सकती है?
आपको याद होगा जब कंप्यूटर देश में आया था तो उस समय भी यही बात कही गई थी कि नौकरियां चली जाएंगी।
1984 मुझे याद है, अच्छी तरह अच्छी तरह याद है, अच्छी तरह याद है मुझे।
तो क्या नौकरियां इतनी कम हो गई कि लोगों ने कहा कि अब तो हम कंप्यूटर इस्तेमाल ही नहीं करेंगे? आज जो रोबोटिक की बात हो रही है, देखिए रोबोटिक के साथ साथ बहुत सारे एंसिलरी काम हैं जो कि ह्यूमन इंटरवेंशन चाहिए, वो वहाँ पे बन सकते हैं। अगर आप मानेसर का देखिए, पास में, यहाँ से पास में है, मानेसर में अगर एक फैक्ट्री लगाई मारुति सुजुकी ने, वहाँ पे 20 और फैक्ट्रियाँ लगी जिन्होंने कैप्टिव सप्लाई करी उसको, जितने भी रॉ मटेरियल चाहिए, जितने भी इनपुट चाहिए उसको सप्लाई करी। तो मारुति में कार असेंबलिंग में आपने एक रोबोटिक लगाया, लेकिन कार के लिए टायर चाहिए, कार के लिए जो नट बोल्ट चाहिए, कार के लिए जो विंड स्क्रीन का चाहिए, बहुत सारी चीज़ें हैं।
छोटे मोटे बहुत सारी चीज़ है।
तो मेरा ये मानना है कि हम इस डर में ही जीते रहें कि रोबोटिक हमारी नौकरी खा लेगा।
डर से ज्यादा, डर के आगे जीत जरूरी है वो।
जीत है। मैं उसी चीज़ को कहना चाह रहा था कि हमें ये सोचना होगा कि हम इससे कैसे निपटे।
जी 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 जी।
हमने कंप्यूटर से निपटा है, हम इससे भी निपट सकते
इसमें आपने बहुत हिम्मत बढ़ाने वाली बात कही। एक किताब आई है, मार्टिन फोर्ड ने लिखी है, राइज ऑफ रोबोट्स, उसमें उन्होंने बहुत महत्वपूर्ण बात कही। 1920 से 1985 तक कैपिटल और लेबर दोनों का रिटर्न ऊपर की ओर गया। 85 के बाद जब आपने कंप्यूटर जिक्र छेड़ा तो कैपिटल का रिटर्न तो बढ़ता जा रहा है, लेकिन लेबर का रिटर्न कम होता जा रहा है, कम क्या खत्म होता जा रहा है। जिस काम के लिए पहले बंदा चाहिए, बंदा चाहिए नहीं उसके लिए। इसके इकोनॉमिक डायमेंशन तो बहुत बढ़िया है, लेकिन इसके सोशल डायमेंशन हैं। इंडिया जैसे देश में जो पॉपुलेशन रिच है, उसमें आप बड़ी आबादी को यूनिवर्सल बेसिक इनकम के जरिए बारह हजार दे भी दें, वो बंदा खाली करेगा क्या? उसके सोशल इंप्लीकेशंस बहुत सारी और समस्याएं होंगी। क्या उससे निपटने के लिए हमारी इकोनॉमी तैयार है?
नहीं, आपने सही कहा कि एक्चुअली एक तो हम लोगों ने दो एक दशक तो बिता दिया कि डेमोग्राफिक डिविडेंड हमारे पास है। हमारे यहाँ भाषण बहुत अच्छे होते हैं। एक तो ये मौका हो सकता है कि भाई ये आप कंपल्सन कर दें, जितने भी पब्लिक लाइफ में लोग हैं उनको भाषण लिखने वाले चार आदमी चाहिए तो सबको रोजगार मिलेगा, और उनको बेसिक मिनिमम गारंटी वो नेताजी दें, क्योंकि उनके पास बहुत पैसा है और सरकार के पास भी पैसा पब्लिसिटी का। तो इट्स वेरी सीरियस थॉट, उनको देना चाहिए क्योंकि जो पढ़े लिखे लोग हैं उनको कुछ क्रिएटिव काम मिलेगा। तो basically we lost completely industrial revolution. हम लोग सीधे एग्रीकल्चर और बेसिक जो इकोनॉमी है उससे हम सीधे सर्विसेज में आ गए और उसके बाद अब रोबोटिक्स में आ गए हैं।
सर्विसेज पे आ गए।
तो ये जो बीच का जो गैप था, और ये किसी भी देश ने हमारे जैसे जो हम लोग, बिकॉज अब हम लोग कह रहे हैं कि अब छठी दुनिया की बड़ी इकोनॉमी हो गए हैं, पांचवी भी हो जाएंगे कुछ समय के बाद। तो सवाल है कि जो पांचवी बड़ी इकोनॉमी होने जा रहा है देश, वो बीच में एक इतना इम्पोर्टेंट जो इकोनॉमी का एक सिस्टम है उसको लांग करके आगे कैसे जा सकता है। अभी भी आपको आपके सामने पिछले 25 साल में चाइना ने दुनिया का वर्ल्ड फैक्ट्री बनने का साबित किया है और प्रूव किया उन्होंने।
जी बिल्कुल, प्रूव किया उन्होंने।
हम लोग नहीं कर पा रहे, हम लोग हो गए हैं इंपोर्ट डिपेंडेंट इकोनॉमी। अब जैसे लेटेस्ट जो टेक्नोलॉजी की हम लोग बात कर रहे हैं वो आपका IT का हो, कंप्यूटर का हो, हम लोग 25 साल में कोई ऐसी पॉलिसी नहीं बना पाए कि आप अपने मैन्युफैक्चरर को एनकरेज कर पाएँ, इंसेंटिवाइज कर पाएँ। आप एक दिन कहते हैं कि हमने ड्यूटी स्ट्रक्चर बढ़ा दिया है फिनिश्ड गुड्स के ऊपर, दो दिन के बाद आप कहते हैं कि वो नहीं नहीं वो तो इंडस्ट्री का कुछ प्रेशर आ जाता है, बिकॉज इतना फ्लेक्सिबिलिटी है हमारी पॉलिसीज़ में कि एक प्रेशर को झेलने की हिम्मत नहीं होती। एंड कम्प्लीटली इवन आप जो कोर इंजीनियरिंग था उसको तो छोड़ दीजिए, इवन आपके पास जो इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी थी आईटी प्रोडक्ट्स के लिए जो है मैन्युफैक्चरिंग की, वी आल्सो मिस्ड दैट.
जी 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 हम्म
और वो हमने किसको खोया, वो भी चाइना और कोरिया को खो दिया हमने।
हरवीर जी का पॉइंट ये है कि नीतिगत एक सुसंगतता नहीं है, और इस बात को आगे बढ़ाते हुए मैं कहूँगा कि बहुत सारी चीज़ें टेक्सटाइल में हमारा एक ज़माने में बहुत बड़ा दखल था, बहुत रोजगार परक क्षेत्र था, वो बांग्लादेश उसको काफ़ी तेज़ी से आगे लेके जा रहा है।
तो ये जो है बिल्कुल
आपकी बात से मुझे लगता है कि इकोनॉमी का हमारा एक हिस्सा है सोलहवीं शताब्दी में, एक अठारहवीं शताब्दी में और एक बीस में, कुछ तो बाईसवीं में पहुंच गया है, बेंगलोर तो रोबोट्स में चला गया है, और चारों को एक साथ लेके चलना मुश्किल है। और उसमें आपने बात की डिविडेंड की, डेमोग्राफिक डिविडेंड हमारी पॉपुलेशन का 52 परसेंट पच्चीस साल से नीचे का है, इसको हम बहुत पॉजिटिव यूज़ भी कर सकते हैं और ये हमारी तबाही का वजह भी बन सकता है। लेकिन अभी जो चीज़ सामने आ रही है, जॉब्स आ कहाँ हैं, मैं देखता हूँ स्विगी का बंदा बच्चा आके आपको डिलीवर कर रहा है, अमेजन का बच्चा डिलीवर कर रहा है, लॉजिस्टिक्स, ट्रांसपोर्टेशन, ब्यूटी पार्लर्स और ज़्यादा चिकने हो रहे हैं और ज़्यादा महंगे हो रहे हैं, पर ये सारी फील्ड्स वो हैं जिसमें आपको न्यूनतम ट्रेनिंग चाहिए। और मैं अध्यापक होने के नाते जानता हूँ यूनिवर्सिटी कॉलेजेस में इस ट्रेनिंग की बात तो छोड़िए, ट्रेनिंग की चिंता तक नहीं है। आपने बात की पॉलिसी प्रॉब्लम की, इश्यूज ही नहीं है, मतलब ये डिस्कशन में भी नहीं है। हम पढ़ा रहे हैं कुछ और, मार्केट मांग रहा है कुछ और, तो ये मिसमैच एक बहुत बड़ा मिसमैच है ये। और डेमोक्रेसी की दिक्कत क्या है कि आप इसको कोई भी चीज लेके आइए वो एक्सेप्ट आसानी से नहीं होती। ये मिसमैच का कैसे सॉल्यूशन निकाल पाएंगे?
देखिए, हमारी तो आज सबसे बड़ी चिंता ये है कि डेमोग्राफिक डिविडेंड कहीं डेमोग्राफिक डिजास्टर ना बन जाए, और इसको रोकने का आपके पास एक तरीका जो कि मुझे लगता है कि आ, कुछ बातें चली भी थी, उस पर बहुत ज़्यादा अमल नहीं हुआ, कि बारहवीं से ही पढ़ाई में हम क्यों ना वोकेशनल कोर्सेज को बढ़ावा दें, और ताकि वहाँ से जब वो कॉलेज में जाए, कॉलेज से निकलने के बाद एक स्टूडेंट्स के दिमाग में ये क्लैरिटी नहीं होती कि उसे आगे करना क्या है। ज़्यादातर लोगों का ये होता है जो मिल जाएगा कर लेंगे। ये के बजाय ये है कि जो हमें करना है, हमें ये काम करना है, ये वाला कॉन्फिडेंस उनमें बिल्ड करना होगा। और ये बिल्ड आप कैसे करेंगे? एक उनके करिकुलम में, बारहवीं के करिकुलम में उनको वोकेशनल चूज़ करना उनके लिए मैंडेटरी करिए। एक ज़माना था, आपको भी याद होगा, जब थर्ड लैंग्वेज हमारे लिए मैंडेटरी होता था। आप थर्ड लैंग्वेज के जगह पे थर्ड सब्जेक्ट मैंडेटरी करिए जो कि वोकेशनल स्टडी का हो, और फिर वो ग्रेजुएशन में उसको इनकरेज करिए कि वो उसी चीज़ में स्पेशलाइजेशन के लिए आगे बढ़े। तो हो सकता है कि आपका जो एक बावन परसेंट में एक सर्टेन परसेंटेज जो हो वो ग्रेजुएशन के बाद स्किल्ड होकर के थोड़ा बहुत निकले, तो उसका फ़ायदा ये होगा कि उसके लिए रोज़गार की समस्या उतनी बड़ी नहीं होगी, बजाय इसके कि जो कहे कि जो मिलेगा कर लेंगे, उससे हमको निकलना है।
हरवीर जी, एक चीज़ आपका खेती का काम स्टडी काफ़ी, मैंने चीज़ क्या नोट की, खेती में तो महिलाओं की भागीदारी फिर भी काफ़ी ठीक ठाक होती है, लेकिन जो हमारा अर्बन का दफ्तर है, इवन दिल्ली में भी, वुमेन पार्टिसिपेशन इन लेबर अपने में बहुत बड़ा इशू है। लाख जेंडर सेंसिटिविटी और जेंडर बराबरी के उनकी सैलरी स्ट्रक्चर, उनके वेजेस में कहीं ना कहीं एक कमतरता है। ये लेबर का बहुत बड़ा मसला है। क्या आपको भविष्य में कुछ सुधार इसमें दिखाई पड़ता है, जैसे डेमोक्रेसी हमारी मैच्योर हो रही है?
बिल्कुल, देखिए अगर आप अभी देखें पिछले कुछ बरसों में, क्योंकि अब जो ज़्यादातर जॉब्स हैं उसमें जेंडर का इशू नहीं है, अब स्किल का है और जो काम करने वाला है उसके अंदर क्या क्षमता है। और सामने भी अब ऐसा नहीं होता कि सिर्फ आप पुरुषों को लेंगे काम में, महिलाओं को नहीं लेंगे। खासतौर से जो सर्विस सेक्टर है उसमें आपका एजुकेशन हो, आपका उसमें हेल्थ हो, उसमें आपका जर्नलिज्म हो, उसमें आपका ये टेक्नोलॉजी में भी काफ़ी है, या आपका फाइनेंस एंड अकाउंटिंग में बड़े पैमाने पर अब जो है महिलाएं बच्चे जा रहे हैं उस तरफ और उनको लिया जा रहा है। अब सवाल यही होता है कि उनका एक्सेसिबिलिटी कितना है, उनका एक बड़ा काम जो है इसमें, क्योंकि आपके ये ज़्यादातर जॉब्स आ रहे हैं आपके प्राइवेट सेक्टर में, तो वहाँ पर एक्सेसिबिलिटी का मतलब मैं और आगे जाऊँ कहूँगा नेटवर्किंग, आपका कोई कांटेक्ट है क्या, या आप वहाँ पहुँच सकते हैं क्या, तो वो जो है उसमें जो मैं पहले भी कह रहा था, जो ये कि छोटी जगहों के लोग हैं वो उसमें नाकाम हो जाते हैं और पहले ही बहुत सारे बहुत सारे कैंडिडेट्स अवेलेबल हैं, तो जिनका पहले अवेलेबिलिटी और जिनका एक्सेसिबिलिटी है वो उन चीज़ों को पा जाते हैं।
स्किल लेवल्स कितने हैं जी, मतलब उसमें स्किल ट्रेनिंग, हाँ,
लेकिन ये बात सही है कि अब ये संतुलन बदल रहा है और जो महिलाएं हैं उनकी तादाद हर फील्ड में आपको बढ़ती हुई दिख रही है।
कुल मिला के बात यह साबित होती है कि तेरह करोड़ के मुद्रा लोन के बावजूद हम ऐसा कहने में भी असमर्थ हैं कि क्वालिटी जॉब्स की बहुत बढ़ गई है, या अभी हम बात करते हैं कि डेटा को लेकर बहुत सारी समस्याएं हैं।
लेकिन अब नए तरीके से सोचना ज़रूरी है और आपने कुछ नए क्षेत्रों की ओर इशारा किया और मूल बात जो आपने कही कि अब नौकरी की तलाश के बजाय अपना छोटा मोटा उद्यम के बारे में सोचना ज़्यादा बेहतर है। और हरवीर जी ने बहुत महत्वपूर्ण बात की कि एक पॉलिसी क्लैरिटी बहुत ज़रूरी है। हम कन्फ्यूजन्स में अगर 25 साल जैसे ख़राब कर चुके हैं तो उसको लेके तमाम विषयों पे एक नीतिगत क्लैरिटी लेके आए, तब हम इस समस्या का सामना कर सकते हैं। नमस्कार, धन्यवाद।